नमस्कार, आदाब न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। अभी हम मौजूद हैं Delhi NCR के साहिबाद औद्योगिक क्षेत्र में, जहां सीआईटीयू के बैनर तले सेंट्रल ट्रेड यूनियन की जो ज्वाइंट ज्वाइंट मंच है उसके तहत देशव्यापी दो दिन का हड़ताल है, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए अलग अलग मजदूर अलग अलग फैक्ट्रियों से आए हुए हैं और अलग अलग गेट बंदी के अलावा फिर अलग छोटे जुलूस की शक्ल में सड़क जाम, चक्का जाम कर रहे हैं। इसी इन, इन्हीं मजदूरों से बात करके समझने की कोशिश करते हैं वो इस हड़ताल में क्यों शामिल हुए हैं, उनकी क्या है प्रमुख मांगे और वो सरकार से क्या चाहते हैं।
कि मोदी जी की सरकार है, ये घोर मजदूर विरोधी, किसान विरोधी, महिला विरोधी, इंसानियत की विरोधी, यहाँ तक कि नौजवान छात्रों के भी विरोधी हैं, ये देश के विरोधी हैं। आपने देखा जब से मोदी जी आए हैं 2014 से ये तमाम चीज़ें बिक्री करने पर लगे हैं।
कंपनी में हमारे ऑटो पार्ट बनते हैं और काफ़ी तीस चालीस साल पुरानी हमारी कंपनी है, लेकिन कई साल से जब से बीजेपी सरकार आई है कंपनी का रवैया ऐसा हो गया है कि वो अपनी मनमानी कर रही है। चार साल से कोई ठेकेदारी पर था, कोई परमानेंट नहीं करा, परमानेंसी बिल्कुल ख़त्म कर दी। और जब से ये लेबर कोड गवर्नमेंट ने मतलब उनके मैनेजमेंट के हक में करे हैं, जब से मैनेजमेंट और मतलब मजदूरों को दबाने का काम कर रही है, उसी के खिलाफ में आज हम सब लोगों ने मिलके हड़ताल का फैसला किया है दो दिन का।
लॉकडाउन जब से हुई है तब से तो आदमी की मौत कितनी हुई है ये गिनती नहीं है, अनगिनती है, लाखों हुआ कि करोड़ों हुआ इसको कोई गिनती नहीं है। कुपोषित के कारण भी, भूख के कारण भी मरे हैं आदमी। एक एक गांव से एक पचास पचास लहास एक एक दिन निकली है। ऐसी बुरी परिस्थिति रही इस लॉकडाउन में, क्योंकि बीमारी से जितने मरे उससे दुगना भूख से मरे हैं। पैदल पैदल आदमी यहाँ से कहाँ कहाँ अपने अपने घर को चल दिए, क्योंकि उसे सवारी नहीं मिल रही, कोई सुविधा नहीं मिल रही, और कंपनी से निकाल दिए, कंपनी में बीमारी लग जाएगी और लोगों को। लेकिन सेठ साहूकार कम मरे, मरे तो मजदूर ही मरे, गरीब ही मरे, महिला मरी, बच्चे मरे।
महिलाएं हमारी पुरुष के बराबर काम करती हैं, उनका भी न्यूनतम वेतन सबसे कम दिया जाता है, पाँच हज़ार छः हज़ार तक उनका न्यूनतम वेतन दिया जाता है। और ड्यूटी तो मालिक तो ड्यूटी बारह घंटा करवाता है, उससे महिलाओं से बारह घंटा ड्यूटी तो करवाएंगे, लेकिन वेतन का जब मुद्दा आता है तो उन्हें पाँच हज़ार छः हज़ार बस, इससे ज़्यादा नहीं दिया जाता है। तो ये महिलाओं के साथ ये अत्याचार क्यों हो रहा है? और महिलाओं के साथ कंपनियों में भी शोषण होता है, और अगर वो अपनी कोई मांग रखती हैं तो उनको धक्का मार के किसी न किसी बहाने के जरिए से महिलाओं को कंपनी के बाहर कर दिया जाता है।
चौवालीस श्रम कानून हुआ करते थे मजदूरों के लिए, सीधा उसको काट कर खत्म करके दत्ता बताते हुए एक केंद्र बैठी मोदी की सरकार चार कोड बिल ले आई है। कोड बिल आप समझ सकते हैं, काले कानून है मजदूरों के लिए। फिक्स टर्म अपॉइंटमेंट माने निश्चित अवधि का रोजगार, जब मर्जी हो रख लिया, जब मर्जी हो निकाल दिया, जब मर्जी हो बुला लिया, जब मर्जी हटा दिया, वो भी बिना हिसाब दिए। आप समझ सकते हैं, कोई ग्रेचुटी नहीं, कोई बोनस नहीं, कोई फंड नहीं है, क्या है मजदूरों के लिए कोई सुविधा नहीं, केवल उनका उत्पीड़न करना है, ये सरकार की नीति है।
हमारे यहाँ थर्मल पावर का काम होता है और पिछले बावन साल से ये कंपनी है स्थित है, लेकिन पिछले पाँच छः साल से इन्होंने ये हाल बना रखा है मजदूरों का कि बंधुआ जिसे मजदूर कहते हैं वो कह रहे वो भी एक छोटी बात होगी। इतना तनख्वाह हो, वेतन हो, ओवर टाइम हो, बोनस हो, और ठेकेदारी प्रथा की कोशिश कर रहे हैं लगातार चलाने की। आज हम सवा तीन सौ लोग थे जिनमें से मात्र इक्यानवे आदमी बचे हैं। लॉकडाउन के नाम पे इन्होंने सबको बाहर कर दिया है, अभी तक नाम ले लिया है। हमारा छः महीने का सैलरी एक चल रहा है मुकदमा टीपीए में, उसमें ऑर्डर आ गया, उस पर देने को तैयार नहीं, उसको लेके इलाहाबाद चला गया है। हमारे पक्ष में फैसला आया है और इन्होंने स्टे करा दिया है पैसा देने के बजाय। अब उसमें भी देखना पड़ेगा, उसमें लड़ना पड़ेगा मजदूरों को। इन मजदूरों की इन जो मोदी योगी सरकार है, इन्होंने ये हाल कर दिया है आज कि जीने नहीं देंगे ये।
ये शुरुआत जो हो रही है सर, ये मोदी सरकार के कारण हो रही है। जब से मोदी सरकार आई है, आप उठा करके देख लीजिए, बेरोजगारी जो है बिल्कुल धरातल पे चिपक गई, सड़क पे चिपक गई है बेरोजगारी। और उनके पास सिर्फ मुद्दा एक है, धर्म का। ना तो मजदूर के बारे में सोच रहे हैं, ना आम आदमी के बारे में सोच रहे हैं, ना गरीब, किसी के बारे में नहीं सोचना। उन्हें सोचना है सिर्फ हिंदू मुस्लिम के बारे में, और हिंदू मुस्लिम को भी वो सिर्फ लड़ाने के अलावा उनके बारे में भी कुछ नहीं सोच रहे हैं। आज सर ये इतना पुराना उद्योग है, ये उद्योग बंद होने की कगार पर है। किस कारण? क्योंकि सरकार ठप बैठी है, सरकार मजदूरों की बिल्कुल होश नहीं कर रही है। हमारा मुद्दा सरकार के पास हम लेकर के गए, डीएलसी के पास। डीएलसी साहब ने आदेश दे दिए, एक करोड़ सैंतालीस लाख रुपए की रिकवरी जारी कर दी। उसके बाद इनको पता है कि सरकार ऐसी है जो मजदूरों की नहीं सोचती, इन्होंने हाई कोर्ट में अपील कर दी सर। वो स्टे ले लिया। स्टे लेने के बाद अब हम लोग फिर रोड पे हैं। पाँच साल से यहाँ पर सर देखिए, एक अट्ठाईस साल के युवक यहाँ मृत्यु को प्राप्त हो गए, उसका अभी full and full and final company ने नहीं दिया है, तकरीबन एक साल हो गया। सैंतालीस से ज़्यादा लोग रिटायर्ड हो चुके हैं, उनका अभी एक भी पैसा कंपनी ने नहीं दिया है, वो भी केस लड़ रहे हैं। और केस कहाँ लड़ रहे हैं? सरकार के पास। सरकार किसकी है? मोदी की। होना कुछ नहीं है।
पता नहीं है कि ये कुर्सी महिला दे सकती है तो वो छीन भी सकती है, उतार भी सकती है। जैसे वो आए हैं ना वैसे चले भी जाएँगे, आ जाएँगे तो फिर वापस नहीं आएँगे, क्योंकि जो जाते हैं ना, आज कांग्रेस कहाँ दिख रहा है, उसी तरह इनकी भी हाल हो जाएगी। आए दिन आते जाते रहेंगे सरकार, जनता पब्लिक तो रहेगी ही रहेगी रहेगी। जनता ने कुर्सी दे सकती है तो वो छीन भी सकती है।
वो कहते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और बेटी मजदूरों को मैं काम दूंगा, महिलाओं को काम दूंगा, लेकिन ये काम कहाँ दे रहे हैं? आज हमारी महिलाएं जो हैं ये रोड पे भटक रही हैं, नौकरियां ढूंढ रही हैं, ये अपनी बच्चे कैसे पालेंगी? महंगाई तो इतनी ला दिया। अभी चार दिन पहले योगी सरकार आ गई, उसके बाद में भी तेल के दाम बढ़ा दिए और गैस के दाम बढ़ा दिए। ये कहते थे हमने सिलेंडर मुफ्त दिया और गैसों पे काम दाम कम करेंगे, लेकिन ये कहाँ कर रहे हैं काम? हमें तो दिख रहा है और आम पब्लिक को भी दिख रहा है कि जो महंगाई इतनी तेज़ से बढ़ा रहे हैं। पहले हमारी बहनें इतनी नहीं करती थी, सौ में पच्चीस परसेंट हमारी महिलाएं कंपनियों में काम करने जाती थी, लेकिन आज का दिन ये महंगाई जो इतनी बढ़ चुकी है तो हमारी बहनें सौ परसेंट हमारी महिलाएं घर से बाहर निकल के जाती हैं।
मरता क्या न करता, हम हड़ताल तो करेंगे ही, और जो कोई तानाशाही करेगा, हमारे मजदूरों को कुचलने की कोशिश करेगा, शासन हो, प्रशासन हो या कोई उद्योगपति, हम दो पे हाथ दो करेंगे और अपनी इस हड़ताल को कामयाब करेंगे, अपनी मांगों को मनवाएंगे, अपने कानून को यथावत रखेंगे। ये कहना है सी I T का। और हमारा मानना है संगठन का कि हमारी हड़ताल सफल है। आज भी कल भी हम मोर्चेबंदी रखेंगे, हड़ताल को सफल करेंगे, ये है काम।
सार्वजनिक क्षेत्र हो, पब्लिक सेक्टर हो, बैंक हो, एलआईसी हो, पोस्टल हो, हर जगह हिंदुस्तान के कोने कोने में सरकार की नीतियों के खिलाफ जो है वो देश का मजदूर वर्ग जो है अपने विरोध की आवाज़ उठा रहा है। दिल्ली शहर के अंदर भी सभी औद्योगिक क्षेत्रों में और जहाँ जहाँ हमने संपर्क किया है, अभी दिल्ली का एलआईसी के सभी कार्यालय बंद हैं, दिल्ली के बैंक सारे बंद हैं दो दिन के लिए, दिल्ली के पोस्टल डिपार्टमेंट में स्ट्राइक है और दिल्ली के हर एक औद्योगिक क्षेत्र में और विशेष रूप से जमुना पार और नॉर्थ दिल्ली में तो ज़बरदस्त कामयाबी मिली है आज की हड़ताल को। जो सरकारी डिपार्टमेंट हैं, चाहे वो दिल्ली जल बोर्ड जहाँ पर अभी हम खड़े हुए हैं और एनडीएमसी और अलग-अलग जगह पर भी एयरपोर्ट पर बहुत अच्छी तरह से लोगों ने बाहर निकलकर इस हड़ताल के विरोध, हड़ताल के समर्थन में और सरकार की नीतियों के विरोध में अपना विरोध दर्ज कराया है।
जो भी सरकार आई है आज तक उसने शोषण ही किया है। अभी बताया बिरलान जी ने आपको। अभी जो भी सरकार नेगेटिव निकालती है जनता के लिए उसको तुरंत लागू कर देती है, जो पॉजिटिव निकालती है कर्मचारियों के लिए उसको कभी लागू नहीं करती। अभी समान काम का समान वेतन जो है वो सुप्रीम कोर्ट से आया हुआ है, लेकिन आज तक भी किसी को दिया नहीं गया। अट्ठारह हज़ार देना होता है, लेकिन वो नौ हज़ार और सात हज़ार में काम करते हैं और उनको निकाल दिया जाता है अगर वो उसकी आवाज़ उठाते हैं तो। तो सबसे बड़ा मुद्दा तो यही है कि सबका समान काम का समान वेतन मिलना चाहिए। दूसरा, जब ये सरकार आई थी जब आम आदमी पार्टी सरकार आई थी, इसने कहा था हम निजीकरण नहीं करेंगे, लेकिन आज बड़े स्तर पर दिल्ली जल बोर्ड का निजीकरण हो रहा है। तो जितना जल्दी हो सके इसको रोकना चाहिए। अगर ये सरकार भी यही कर रही है तो उन सरकारों में इन सरकारों में फ़र्क क्या है?
दिल्ली जल बोर्ड कर्मचारी की सबसे बड़ी समस्या ये है कि अभी नॉर्थ ईस्ट ईस्ट का अट्ठारह साल में के लिए टेंडर होने जा रहा है, जो कि वहाँ करीब चार से पाँच हज़ार कर्मचारी हैं। वो कर्मचारी क्या स्थिति रहेगी, कहाँ जाएगा और ऐसा क्यों? पहले हमारा भागीरथी प्लांट है दस साल के लिए, आज तक वापसी नहीं आया। क्या अट्ठारह साल के लिए ऐसा नहीं, ऐसी नीति क्यों बनाई जा रही है? जब कर्मचारी है पाँच सौ अस्सी पाँच सौ अस्सी कर्मचारी अभी मस्टोल पर कंप्रेशन ग्राउंड पर अभी जल बोर्ड ने लिए हैं, उनकी क्या स्थिति रहेगी? तो हम इसका जो अट्ठारह साल के लिए आ रहा है कि कानून, काला कानून, इसका हम विरोध करते हैं।
इस हड़ताल के माध्यम से हम ये मांग करते हैं कि सरकार अपनी मजदूर विरोधी जो नीतियां हैं, विशेष रूप से जो आउटसोर्सिंग है, Privatisation है, पब्लिक सेक्टर को बेचने की जो नीति है, लेबर कोड जो गुलामी के दस्तावेज हैं एक तरह से, मजदूर वर्ग ने जो अपने संघर्षों से जो मजदूरों के अधिकार हासिल किए थे, उनमें बेहतरी के लिए अगर सुधार हो तो वो थोड़ा बा, बात जचती है, लेकिन उनको ख़त्म करना, श्रम कानूनों को समाप्त करके लेबर कोड में नए बनाना, जो मजदूरों को गुलाम बनाने की एक साजिश है। सरकार की इन्हीं नीतियों के खिलाफ आज की हड़ताल है और सरकार से हम मांग करते हैं कि अपने इन मजदूर विरोधी फैसलों को वापस ले और मजदूरों के पक्ष में काम करे।
इसके इससे ज़्यादा शोषण क्या होगा? पिछहत्तर साल देश की आज़ादी को हो गए, लेकिन दिल्ली हिंदुस्तान का मजदूर आज भी पूंजीवादियों के हाथ में, आज भी गौ के नाम उसका शोषण हो रहा है और वो आज भी आज़ाद नहीं है, क्योंकि एक राजनेता, पूंजीवादी लोग मजदूर को अपना गुलाम समझते हैं, उसको अब उनको मनमानी तनख्वाह देते हैं और उनका शोषण करते हैं। उनके पास कोई भी सुविधा नहीं है। और दिल्ली जल बोर्ड के अंदर 700 आदमी थे जो पक्के करने थे, उनमें से अभी 600 आदमी हैं, 100 आदमी अभी बाकी हैं, जिनकी 720 हाजिरी हो गई है। सभी आदमियों को परमानेंट किया जाए।
मेरा मानना है कि मजदूर मजदूरों के सामने मोदी सरकार को झुकना पड़ेगा। अगर नहीं झुकती है तो फिर हम लोग बैठेंगे, तमाम हिंदुस्तान की केंद्रीय ट्रेड यूनियन हैं वो इकट्ठी होंगी, उनके साथ जनरल जो ट्रेड यूनियन है, स्वतंत्र ट्रेड यूनियन है, वो भी सब इकट्ठी होती हैं और फिर आंदोलन की तैयारी करेंगे। अगर उन्होंने चारकोट बिल वापस नहीं लिए, सार्वजनिक क्षेत्रों को बेचना नहीं बंद किया, रेलवे का निजीकरण नहीं बंद किया, सार्वजनिक कारखानों को निजीकरण नहीं अगर बंद किया तो आंदोलन और होगा और बड़ा लंबा आंदोलन होगा।